हम इस वक्त खड़े हैं Dehradun से तकरीबन 100 किलोमीटर दूर चकराता के नज़दीक पड़ता है ये गांव जिसका नाम है खमरोली। ये यहाँ पर जो घटना घटित हो रही है वो काफ़ी अपने आप में डराने वाली है। वजह है लोग दहशत में हैं। इसकी वजह मैं बताता हूँ आपको। मेरे पीछे देखिए जो ये पन्नी लगी हुई है, ये पन्नी पानी से बचाने के लिए, अपने मकानों को बचाने के लिए लगाई लगाई गई है। इसकी वजह यह है कि क्योंकि यहाँ पर Joshimath की तर्ज पर यहाँ पर भी बड़ी-बड़ी दरारें आनी शुरू हो गई हैं, जिसका किसी के पास कोई जवाब नहीं है। देखिए मैं जहाँ पे खड़ा हूँ ये घर की शुरुआत है और ये देखिए दरार किस तरह से यहाँ से बढ़ती हुई जाती है और ये पूरे घर को तोड़ दिया है इसने। और ये अकेला, ये गांव का अकेला ऐसा गांव, घर नहीं है जहां पर ये दरार आई है। देखिए ये सब दरार होते हुए यहाँ पर पूरे घर को इसने अलग कर दिया है और ये तकरीबन पूरे गांव में इस तरह के हालात बने हुए हैं।
Dehradun का खमरोली गांव दरारों से दहशत में है। हर घर में दरार है। लोगों में Joshimath की तरह डर दिख रहा है। दरकती जमीन पर यह गांव अपने वजूद की लड़ाई के लिए लड़ रहा है। इन दरारों की असली वजह क्या है, किसी को नहीं पता।
दरारें आई और इसका किसी ने अभी तक पूछा, किसी ने अभी तक जायजा लिया यहाँ से सरकारी आदमी ने?
जा जायजा तो लिया जी, पूछा कि बोला कुछ नहीं जी भाई क्या है भाई, देखते गए आते गए चलते गए।
क्या देखना हालत है गांव के, अभी खुद देख रहे हैं सामने।
हम्म
बस ये पूरे गांव में ही इधर आ रहे आ रहे कि पूरे गांव में 2013 में भी आई थी और फिर बारिश नहीं हुई तो इस बार फिर और तेज आ गई, फिर तो क्या करना।
हम्म
फिर
क्या किसी ने अभी तक इस बात को जानने का कोशिश नहीं की कि वजह क्या है इसके पीछे?
कुछ नहीं किसी ने कही। प्रशासन ये जैसे अभी तहसील प्रशासन वाले आए थे यहाँ, उन्होंने देखा, थोड़ा बहुत देखा, कुछ वो भी कुछ गांव में देखा पटवारी वगैरह, तो कुछ आगे कोई कार्रवाई नहीं की, बस ऐसे ही देख की तरह आ रहे आ रहे और कुछ ऐसे।
हम्म तो ऐसे कितने मकान हैं यहाँ पे?
यहाँ तो 45-40 परिवार है जी।
Dehradun से 100 किलोमीटर दूर करीब 50 घरों के इस गांव में हर शख्स दहशत के साए में जीने को मजबूर है। कई मकान खंडर हो चुके हैं। मकानों में ही नहीं, गांव की जमीन भी दरक रही है। दरकते आशियाने और धंसती जमीन का ये डर लोगों को घर खाली कर पलायन करने को मजबूर कर रहा है।
पहाड़ लगातार दरक रहा है, घरों में लगातार दरारें आ रही हैं। स्कूल भी इससे अछूते नहीं है, बल्कि स्कूलों में भी दरार आ गई है। बच्चे पढ़े तो पढ़े कहाँ। ये हाल है राजधानी Dehradun से 100 किलोमीटर दूर स्थित गांव खमरोली का। देखिए मेरे पीछे जो है ये पहाड़ कैसे दरक रहा है और इस गांव की जो खासियत है वो ये है कि ये बिल्कुल Joshimath की तर्ज पर इसने भी दरकना शुरू कर दिया है और ऐसा माना जा रहा है कि कहीं दूसरा Joshimath Dehradun का गांव खमरोली भी ना बन जाए।
पहाड़ का पूरा हिस्सा दरक रहा है, लेकिन प्रशासन पर अनदेखी के आरोप हैं। यह हाल राजधानी Dehradun के गांव में है।
हम इस वक्त खड़े हैं राजधानी Dehradun के 100 किलोमीटर आगे एक गांव पड़ता है खमरोली में। खमरोली वो जगह है जो अब जिसे लोग कह रहे हैं कि कहीं Joshimath ना बन जाए। जी हाँ, दरार लगातार आ रही है, लगातार मकान दरक रहे हैं, यहाँ पे पूरा गांव ध्वस्तीकरण की ओर बढ़ रहा है, लेकिन यहाँ की कोई सुध लेने वाला अभी कोई अधिकारी यहाँ नहीं पहुंचा है। देखिए, स्थिति बहुत नाजुक है। कभी Joshimath में भी यही स्थिति हुआ करती थी जब लोग चिल्ला चिल्ला के कह रहे थे, लेकिन उस समय भी किसी ने सुध नहीं ली। और ये राजधानी का गांव है खमरोली, जहां पर लगातार दरकना शुरू हो गए हैं घर, लेकिन इसके बारे में कोई ये नहीं जानता कि आखिर इसकी वजह क्या है। देखिए ये किस तरह से दरारें, कितनी बड़ी-बड़ी दरारें हैं और ये लगातार नीचे पहाड़ को नीचे धकेलती हुई जा रही हैं और लगातार यहाँ पे ध्वस्तीकरण की कार्रवाई चल रही है। ध्वस्त हो रहे हैं मकान, दरक रहे हैं, लेकिन इसकी सुध लेने वाला कोई भी नहीं है। देखिए इस तरह से जो हालात हैं, ऊपर से ये टूट के गिरा है, यहाँ पे पिलर होते थे, जिस तरह से ये पिलर बने हुए हैं, देखिए पूरा हिस्सा बैठ गया है, ध्वस्त हो गया है यहाँ से और नीचे चला गया है। और ये कोई ऐसा नहीं कि यहाँ भूकंप आया है जिसकी वजह से हुआ है, ये लगातार इसी तरह से यहाँ 2-3 महीने से गांव वालों की शिकायत है कि लगातार पहाड़ दरक रहा है, उनके घर लगातार दरारों की जद में आ रहे हैं, लेकिन उन्हें कोई पूछने वाला नहीं है।
एक तरफ बारिश का मौसम है तो दूसरी तरफ दरकती गांव की जमीन। लोगों के सामने दोहरा खतरा है। वक्त रहते अगर इसे नहीं संभाला गया तो हालात कितने खौफनाक होंगे, ये Joshimath से सबक लेने की जरूरत है। Dehradun से अभिषेक सिन्हा, Times Now Navbharat.